Welcome to Director School Education Jammu Online Radio Classes. A Digital Initiative taken by Director School Education Jammu. Myself, Sachin Goyal, posted at Gourmet Girls High Scandry School, Rehari, Jammu. प्यारे बच्चो, आज हम आपके साथ जो है, Sound Topic लेंगे, और Sound Topic में हम पढ़ेंगे कि Sound किसे कहते हैं, Sound कैसे Produce होती है और Sound किस प्रकार से Travel करती है एक जगा से दूसी जगा में. हम इसके साथ-साथ Speed of Sound के बारे में भी पढ़ेंगे और Audible और Inaudible Sounds के बारे में भी पढ़ेंगे. तो प्यारे बच्चो, अपना Topic शुरू करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि Sound जो है किसे कहते हैं? Sound जो है वो एक प्रकार की Energy है. हम कहते हैं Sound is a form of Energy. और Sound जो है बहुत Important है हम सब के लिए. Sound हमें मदद करती है एक दूसरे से बादशित करने के लिए, Communicate करने के लिए, बिना Sound के हम अपने दोस्तों से बात नहीं कर सकते हैं. ये तो आप सब को पता है, अगर आप किसी से मोबाइल पे बात कर रहे हैं, या टेलिफून पे बात कर रहे हैं, या कोई Music को सुन रहे हैं, Radio पे सुन रहे हैं, Television पे सुन रहे हैं, तो आप बिना Sound के Enjoy नहीं कर पाएंगे. तो Sound बहुत Important है हमारे लिए. हम आगे पीछे अपने जितने भी Sounds जो Produce होती हैं, उनको बहुत असानी से पहचान सकते हैं. हम पहचान लेते हैं, बहुत असानी से पहचान लेते हैं, हम Recognize कर लेते हैं, अपने दोस्तों की आवाजों को, अपने माता-पिता की आवाज को, अपने दादा-दादी की आवाज को, अपने नानानी की आवाज को हम बहुत आसानी से पहचान लेते हैं चाहे वो आपके घर के मोटर साइकल की आवाज हो आपके गाड़ी की आवाज हो हम बहुत आसानी से उसको पहचान लेते हैं तो प्यारे बचो sound जो है एक हम कहते हैं it's a kind of sensation received by our ears and perceived by our brain तो बैटा जो भी हम आवाज अपने कानों से सुनते हैं उसको हम अपने दिमाग तक लेकर जाते हैं और बहुत आसानी से distinguish कर पाते हैं पहचान पाते हैं कि ये किस परकार की आवाज होगी इसलिए हम कहते हैं कि sound जो है वो आप बहुत आसानी से जो है recognize कर सकते हैं जैसे बचे मैं आपको बताता हूँ आपके पास जो है बहुत सारी ऐसी चीजें होंगी जिनकी आवाज को सुनकर आप बता देते हैं कि ये आवाज किसकी होगी अगर पक्षी जो है आवाज करते हैं तो आप पहचान लेते हैं कि ये पक्षियों की आवाज है अगर आप गिटार बजा रहे हैं तो आप पहचान लेते हैं गिटार की आवाज है अगर आप तबला बजा रहे हैं तो आप पहचान लेते हैं कि ये तबले की आवाज है तो इस परकार से हम अलग-अलग आवाजों को बहुत आसानी से पहचान लेते हैं तो प्यारे बच्चो अब आपने ये देख सुना कि sound जो है एक form है energy का और बहुत important role play करती है हमारे life में बच्चो sound कैसे produce होती है ये आप सब को पता होगा कि sound को travel करने के लिए medium की जरूत पड़ती है sound always requires a material medium for its propagation move करने के लिए एक माध्यम की जरूत पड़ती है medium जिसे हम कहते हैं एक माध्यम की जरूत पड़ती है तो sound जो है कोई भी जो चीज जो vibrate करती है उसके द्वारा भी sound पैदा की जाती है इसलिए हम कहते हैं कि sound is produced by a vibrating body मान लिजे आप इसको समझाने के लिए मैं आपको एक activity बताता हूँ आप एक frying pan अगर आपके घर पे है तो उसको धागे के साथ अगर आप बान दें और चमच के साथ आप उसको बजाएं तो आप जब उसको जोर से बजाते हैं और हलके से finger के साथ touch करेंगे तो उसमें आपको vibrations जो हैं वो नजर आएंगी आप वहाँ से अंदाजा लगा सकते हैं कि इन vibrations की वज़े से sound जो है वो produce होती है तो इसके इलावा जो है अगर आपके पास rubber band है आप rubber band जो है जो सिर में लगाने वाला rubber होता है आप जो है उसको अगर काट दें और एक हिसा उसका अपना मुह में रखें और एक हाथ में रखें और उसको प्लक करें तो आप पाएंगे कि वो vibrate करेगा और vibration से sound produce होती है आप यही activity एकोर धंक से भी कर सकते हैं अपना pencil box ले लीजिए pencil box के जो length वाली side है पूरा वहाँ rubber band लगा लीजिए दोनों किनारों पर pencils रख लीजिए और फिर उसको vibrate करेए जब rubber band stretch होगा और वो vibrate करेगा तो आप जो है देख पाएंगे कि वहाँ पर जो है sound produce होती है तो इसके इलावा बहुत सारी और भी examples हैं जिससे आप बता सकते हैं कि जो भी चीज vibrate कर रही है वो sound को produce करती है इवन कि आप एक plate ले सकते हैं plate में पानी आगर आप डाल लें और उसके किनारे को चमच के साथ अगर आप बजाते हैं तो आप ये पाएंगे कि vibrating plate जो है वो produce करती है waves पानी के अंदर वो ripples जैसे बन जाते हैं वो वहाँ से भी आप बता सकते हैं कि वो पानी vibrate कर रहा है और उसी vibration से जो है वो sound जो है वो produce हो रही है तो इसी लिए हम कहते हैं कि जब भी कोई भी चाहिए वो rubber band है या कोई भी चीज है जो vibrate करेगी वो sound को produce करने में मदद करेगी to and fro जो motion होता है object का उसी को हम vibration कहते हैं जो भी चीज जैसे rubber band आगे पीछे move कर रहा है उसी को हम क्या बोलेंगे vibration बोलेंगे और जब vibrations नहीं होंगी जब vibrations रुख जाएंगी तो sound भी produce नहीं होगी अगर हम बोलते हैं अगर हम आवास हमारे मुझ से निकलती है तो वो भी किसकी वज़े से निकलती है जो adam's apple है अगर हम proper तरीके से उसको अगर दबा दें तो जैसे मैंने अभी अपने हाथ अपना गले में रखा और उसको दबाया तो हमारी sound जो है वो proper produce नहीं होगी तो यह जो vibration है यह जो vibration आप मैसूस कर सकते हैं अपनी fingers को अपने गले में रखते हुए कि वहाँ पर भी vibrations हो रही है और आपको proper तरीके से बोलने में मदद मिलती है तो बहुत सारी चीजे हैं बच्चो हम कहते हैं कि जो vibrating object है वो sound को produce करता है और कहीं बार vibrations बहुत असानी से हम देख भी सकते हैं और लेकिन कहीं ऐसे cases होते हैं जहांपर हम vibrations को मैसूस नहीं कर सकते हैं लेकिन sound produce होती है एक और activity बटा आपके साथ हम यह रख सकते हैं आप एक जो एक खाली नारिल का जो shell होता है आप उसको ले लीजे एक musical instrument जो बनाया जाता है जिसे हम एक तारा कहते हैं आप अपनी किताबों में भी पढ़ेंगे उसकी आपको जो है वहाँ पर diagram भी मिल जाएगी आप बिटा वहाँ देखेंगे कि इसको जो है आप एक अर्धन pot एक मिट्टी का जो छोटा सा pot होता है उसकी मदद से भी आप बना सकते हैं और बहुत सारे ऐसे instruments हैं, musical instruments हैं जो अलग-अलग परकार की sound को produce करते हैं vibrations के जरिए तो एक तारा एक ऐसा activity हो गई उसके बाद जो है आप देखेंगे आपने देखाओगा musical instruments हैं मंजीरा है, घटम है या mud के जो pot होते हैं वो अलग-अलग परकार की sound को produce करते हैं गिटार आप बजाते हैं उनकी जब तारों को आप छेड़ते हैं तो वो vibrate करती हैं और वहां से भी sound produce होती है तबला बजाएंगे, उसका जो membrane होता है जो उपर का stretch membrane होता है वो जब आप उसको बजाते हैं तब भी वो vibrate करता है और sound produce होती है बानसुरी, जब आप बानसुरी बजाते हैं तो हवा, जो है air columns के जरीए वो vibrate करता है और ultimately sound को produce करता है अगर हम उसके सारे सुराग बंद कर दें तो बानसुरी जो है वो नहीं बजेगी वो sound भी produce नहीं होगी तो हम बहुत सारे musical instruments को भी देखते हैं जिन मेंसे जब vibrate करते हैं और sound को produce किया जा सकता है तो प्यारे बच्चों इसके साथ साथ बहुत सारी हमारे पास ऐसी activities हैं जिनको हम कर सकते हैं जैसे sound को करने के लिए आप जलतरंग भी बना सकते हैं अप जलतरंग कैसे बनाएंगे आप क्या करिए आपके घरों में सब के पास जो है आप गिलास होते हैं शीशे के गिलास हैं स्टील के गिलास हैं आप शीशे के गिलास ले लीजे छे साथ गिलास ले लीजे और उनमें जो है अलग-अलग लेवल पे पानी भर दीजे जब उनमें जो है आप पानी भरेंगे अलग-अलग लेवल पे मानके चलिए एक में आपने 10 मिली लीटर पानी भरा दूसरे में 20 मिल फिर 40 मिलिली लिटर पचास इस परकार से 60 तो आप जब अलग-अलग हाइट पे अलग-अलग लेवल पे पानी को भरेंगे तो आप यह महसूस करेंगे आप यह देखेंगे कि जब आप उसको किसी चमज के साथ या किसी स्टिक के साथ उनको beat करेंगे उपर उसके जो है जिसको हम rim कहते हैं वहाँ पर जब आप उसको बजाएंगे तब आप अराम से सुन पाएंगे अलग-अलग परकार की आवाजों को तो इस परकार से किसी pencil की मदद से भी कर सकते हैं हम स्ट्राइक जब आप balls पे gently बड़े प्यार से यह नहीं तूड़ जाए गिलास तो बड़े प्यार से जब आप करोगे तो आप देखोगे कि बहुत खूबसूरत बहुत pleasant sound जो है वो produce होगी जिसे हम क्या बोलते हैं जल तरं sound कहते हैं तो बचो ये तो अभी हमने पढ़ा कि किस परकार से जो है sound जो produce होती है किसी भी vibrating body के जरीए sound कैसे पैदा होती है अब मैंने आपको पहले भी बताया कि जो sound है उसको travel करने के लिए माध्यम की ज़रूत पढ़ती है और माध्यम जब तक नहीं होगा जब तक medium नही करेगी बहुत सारी ऐसी बच्चे activities हैं आपने की होंगी छोटी छोटी आपने जो है कोई rubber की strips ले लीजिए एक same size की ले लीजिए और उन दोनों pieces को एक दूसरे के ऊपर रखी और stretch करिए तो आप हवा को जब उनके बीच में कोई हवा जब आप भरेंगे तो आप पाएंग इसका टुकड़ा आप काट लीजिए छोटा सा rectangular type का फिर उसको fold करिए और उसके एक end से जो खुला नहीं है उदर से उसको काट लीजिए और हवा जो है वहां से blow करिए तब भी आपको जो है वो sound produce होती हुई सुनाई देगी तो बटा ये तो आपने बहुत सारी ऐसी activities की भ sound needs a medium for propagation sound को एक माध्यम की जरूत होती है travel करने के लिए और जब तक किसी भी चीज़ को माध्यम नहीं मिलेगा material medium नहीं मिलेगा तो sound travel नहीं करते हैं हम ये कहते हैं कि sound जो है solids में से भी travel करते है liquids से भी और gases से भी तो हवा में तो sound अगर हवा नहीं होगी हवा निकाल दी जा simplicity बताता हूं simple सी कि किस परकार से हम बता सकते हैं कि sound को एक माध्यम चाहिए travel करने के लिए आप एक काम करिए बच्चो कि आपके पास घर में कोई भी metal glass होगा tumbler जैसा होगा आप उसको ले लीजे और पर एक बात का ध्यान रखेगा कि वो बिलकुल सूखा हो उसके अंदर पानी ना हो आप उसके अंदर अपना mobile phone रख दीजे लेकिन एक बात का ध्यान रखेगा कि जो mobile phone आप यूज़ करेंगे ठीक है वो उसके अंदर पानी ना हो गिलास के अंदर इस चीज़ का खास ध्यान रखेगा नहीं तो डांट पड़ जाएगी घर से और खराब भी हो सक करेंगे तो आप उसको जो है रिंग को ध्यान से सुनिये अब आप क्या करिए कि जो आप उसका उपर वाला टॉप पोर्शन है जिसको हम कहते हैं गिलास का अपने उसके आसपा जो हाथ के साथ उसको जो है बंद कर लीजे और उसको अपने मौत के पास लेकर जाईए दोनो अब आप क्या करिए की उसको बड़े ध्यान से सुनिये, लेकिन कैसे? धीरे धीरे जो हवा गिलास के अंदर है, उसको आप सक कर लिजे, आप उसको जो है, अपने अंदर ले लिजे, तो जैसे ही आप आप देखेंगे कि हवा जैसे यसे वहां से निकलती जाएगी, उसकी जो है आपको अवाज क्योंकि उसके अंदर हवा भर जाएगी और हवा एक माध्यम है एक मीडियम है साउंड को ट्रेवल करने के लिए तो फिर से जो है आपको उसकी अच्छी सी साउंड जो है वो सुनाई देना शुरू कर देगी तो पैरे बच्चों हमने यहाँ पर एक चीज आपको क्लियर कर दिया कि साउंड को ट्रेवल करने के लिए एक मीडियम की जरोत पड़ती है और बिना मीडियम के साउंड कभी भी ट्रेवल नहीं करेगी यानि कि वैक्यूम जब क्रियेट हो जाएगा तो साउंड ट्रेवल नहीं करेगी क्या साउंड जो है लिक्वेट से जरिये भी travel करती है हाँ प्यारे बच्चो इसके लिए भी हम एक छोटी सी activity आपको बताते हैं जो आप घर पे भी कर सकते हैं आप एक काम करिए एक bucket ले लीजे या एक bath tub ले लीजे आप और उसमें बिलकुल साफ पानी भर दीजे और एक bell ले लीजे जो हम यूज करते हैं bell जैसे कोई मंदिरों में जो घंटी बच्चती है वो वैसी वाली bell ले लीजे ये कोई भी चीज और आप उसको bell को पानी के अंदर शेक करिए ताकि sound produce हो लेकिन एक बात का ध्यान रखना है आपने कि वो bell जो है वो bath tub जो भी आप यूज करेंगे उसके bottom को touch ना करें यानि कि बिल्कुल जो bell आप यूज करेंगे वो बिल्कुल पानी के अंदर हो bottom को ना चुए अब फिर क्या करिए धीरे से अपने कान को जो है पानी के surface के उपर रख दीजे तो लेकिन एक बात का आप खास धियान रखेंगे कि पानी के उपर मैंने रखने के लिए बोला आपका कान पानी के अंदर नहीं जाना चाहिए पानी के अंदर अगर अगर आप कान रखेंगे तो शायद पानी आपके कान के अंदर जा सकता है, तो वो नुकसान दे भी हो सकता है, इसलिए इस चीज का खास ध्यान रखेगा, कि जो आपका जो कान है, वो पानी के अंदर ना हो, तो फिर आप क्या करिए, कि आवास जो है उस बेल की, जो है आप बेल बजाएगे, और देखिए ध्यान से कि आपको जो है उसकी आवाज सुनाई दे रही है या नहीं दे रही है तो बहुत आप ध्यान से सुन पाएंगे कि आपको उसकी आवाज जो है वो सुनाई देगी लेकिन एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा कि आप जो है एहतियात जरूर बढ़तीएगा इस experiment को करने के लिए इस activity को करने के तो ये भी तो उनका एक माध्यम है जिसके जरीए वो एक दूसरे के साथ बाचीत कर सकते हैं और भी बहुत सारी हमारे पास activities हैं एक आप बहुत जैसे एक बहुत scale होता है 100 cm का लंबा scale या कोई लकडी का piece जो है वो आप लंबा सा बिल्कुल plain, smooth सा ले लीजे और आप जो है अपने दोस्त की मदद से उसको handle करिए अपने दोस्त को बोलिए कि एक end पे वो खड़ा हो जाए उसको पकड़ के और दूसरे end पे आप खड़े हो जाए तो बच्चो आपने करना क्या है कि अपने दोस्त को आप एक side को अपने कान के साथ लगा के रखिए और दूसरे end पे अपने दोस्त को कहिए कि उसके उपर scratch करे हलका साफ अपने जो है fingers के साथ उसको scratch करना शुरू कर दे और जैसे ही वो scratch करेगा आपको उसकी हलकी जो अवाज होगी वो भी सुनाई देगी तो ये भी एक activity है जिसमें हमें पता लगता है कि sound जो है वो solid से भी travel करती है तो बच्चो आपने ये देखा कि बहुत सारी activities है जो हम आपको बताने जा रहे हैं जो हम करेंगे और मैं चाहता हूँ कि आप भी जरूर इन activities को perform करें अब एक table तो सब के घर पे होता है अब table पे जो है बहुत tables बड़े-बड़े भी होते हैं आप एक काम करिए एक जो है अपने brother को, sister को, friend को किसी को भी बोलिए कि भाई एक side पे जो है आप क्या करिए खड़े हो जाए दूसरे side पे आप खड़े हो जाए तो आप जो है sound ऐसे tapping करिए table के ओपर और अपना कान जो है वो table के ओपर लगा लीजे तो जो आपका friend जो tapping कर रहा है धीरे-धीरे tap कर रहा है, हलके-खलके से बजा रहा है आपको उसकी आवाज भी बिल्कुल clear सुनाई देगी पैरे बचो, आपने ये चीज नोट की होगी कि बहुत बार जो है आप देखते हैं कि आप कहीं पर bus stand में खड़े हैं या आप railway station में खड़े हैं तो आपने देखा होगा जब train आपके बिल्कुल पास खड़ी है और जब वो जाती है तो कितना ज़्यदा शोर होता है लेकिन जैसे से वो दीरे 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 आगे चली जाती है तो उसकी आवाज धीमी होना शुरू हो जाती है या कोई train आपके पास आ रही है उसकी आवाज धीमी होती है लेकिन जैसे ही वो आपके तक पहुँचती है तो उसकी आवाज जो है वो भढ़ना शुरू हो जाती है तो इस परकार से हम जो है different different activities के जरीए जो है आपको बता सकते हैं कि sound जो है वो mediums के जरीए ही travel करती है उनको medium चाहिए एक माधियम चाहिए propagate करने के लिए तो प्यारे बचो एक ओर activity है जिसे हम एक toy telephone के नाम देते हैं हम क्या करेंगे दो आपके पास जो है कोई भी disposable cups होंगे आप घर में वो disposable cups ले लीजे उनके बिलकुल bottom पे बिलकुल जो उनकी सते है जहां से वो बंध होता है गिलास और एक side से खुला है एक side से बंध है जहां बं वहां पर एक धागा जो है बांध दीजे और not बांध लीजे ताकि वो धागा बहार ना निकले और फिर दूसरा गिलास लीजे सेम वहां पर भी ऐसा करिए और धागा जो है जो लेंगे आप चाहे वो कोई भी cotton का ले लीजे कोई भी ले लीजे wool का ले लीजे तो जब आप उसको 10 मीटर या 5 मीटर या 4 मीटर लंबा अगर आप उसको करेंगे तो वो जितना लंबा धागा होगा जब आप इसको stretch करेंगे और अपने friends के साथ बातचीत करेंगे आप एक गिलास के जरीए अपने मुझ के पास लेके जाएए और बात करिए और दूसरा उसको अपने कान के साथ लगा के रखेगा तो ये भी जो है एक मीडियम बनेगा जिससे हम कहते हैं कि sound जो है वो travel करेगी और travel किसकी वैसे करती है vibrations की वज़े से जब आप बोलेंगे एक side से तो वहां से vibrations पैदा होंगी और वो vibrations उस धागे के जरीए जो है वो दूसरे side पर जो खड़ा है आपका friend उसको सुनाई देंगी आपकी अवाज तो इसलिए हम ये कहते हैं कि जो sound है वो different mediums में travel करती है अलग-अलग mediums में अब हम जो है एक और different आपके साथ topic ले रहे हैं दिसमें हम कहते हैं कि sound जो है वो किस परकार से travel करती है और कुछ sounds जो है हम कहते हैं audible होती हैं और कुछ sounds जो है वो inaudible होती है audible sounds हम उनको बोलते हैं जो हमें बहुत असानी से सुनाई देती हैं और जितनी भी sounds होती हैं बेटा 20 hertz और 20,000 hertz की जो उनके बीच की आवाज होती है वो सारी की सारी audible होती है किसको बला human beings को और याद रखिए बेटा कि sounds जिनकी frequencies कुछ ऐसी आवाजें होती है जिनकी frequency 20 hertz से भी कम होती है और कुछ की 20,000 hertz से भी जैदा होती है जो हम नहीं सुन पाते हैं जो हमारे कान है इन परकार की आवाजों को नहीं सुन पाते हैं तो ऐसी आवाजें जो हैं वो inaudible sounds में आती हैं जो आवाज हम असानी से सुन पाते हैं वो audible sounds जो हम नहीं सुन पाते हैं वो inaudible sounds कहलाती हैं तो प्यारे बच्चों आपने कभी बहुत सारी सुना होगा कि जो dogs हैं या snakes हैं ये आपस में जो हम कहते हैं ये सारी आवाजें सुन पाते हैं जो हमारे कान नहीं सुन सकते हैं और snakes जो हैं आपको पता है snakes जो हम कहते हैं they are set to be able to detect an earthquake before it actually occurs earthquake आने से पहले ही वो उनको भाब जाते हैं कि वो earthquake आने वाला है तो ये एक facts है तो हम कहते हैं कि जो आवाज जो ऐसी sounds जिनकी frequencies 20 hertz से कम होते हैं उनको हम infrasonic sounds भी कहते हैं क्या बोलते हैं बच्चों? infrasonic sounds या infrasounds भी कहते हैं और ऐसी sounds जिनकी frequency 20,000 hertz से जएदा होती है उनको हम ultrasonic sounds भी कहते हैं या ultrasons कहते हैं ये जो भुंचाल आते हैं अर्थक्वेक्स आते हैं ये infrasonic sounds को produce करते हैं जो जानवरों को बहुत असानी से सुनाई देती हैं और वो alert हो जाते हैं एवन कि जो bats है ये bats जो हैं या dolphins हैं ये ultrasonic sounds को produce करते हैं dogs जो हैं उनकी एक ability होती है ultrasons को पहचानने की तो बच्चों हम ये कहते हैं कि जो आवाजें हमें असानी से सुनाई देंगी वो सारी की सारी कौन सी होंगी audible sounds और जो हमें नहीं सुनाई देती जिनको हम नहीं सुन सकते क्योंकि हमा कान जो है बहुत sensitive होते हैं तो वो sounds को हम inaudible sounds कहते हैं तो बच्चों इसके साथ साथ जो है हम एको topic लेंगे जो हमारे पास है speed of sound तो बैटा जो speed होती है sound की जब हम speed of sound की बात करते हैं तो speed क्या मतलब हो the speed of sound का मतलब वो speed क्या है that is distance upon time तो जो भी sound जो propagate करती है वो vibration की वज़े से करती है object की यह मैंने आपको बार बार आपको यह बताया है और हम यह कहते हैं कि जो propagation है sounds की बहुत आसानी से जो है solids liquids में travel करती है अब जो different mediums हमारे पास होते हैं बच्चे उन सब में जो है sound जो travel करेगी वो अलग-अलग हम कहते हैं कि जैसे मान लीजे speed जो है sound की air में वो होती है 340 meter per second speed sound की हवा में 340 meter per second है लेकिन liquids में speed जो है वो 1500 meter per second होती है और जैसे solids जैसे steel है उसमें speed sound की 5000 meter per second है और इसी तरह से अगर हम देखें हवा में मैंने आपको बताया कि कितनी होती है 340 meter per second अगर हम water की बात करें पानी पानी के अंदर जो है speed sound की जो है 1493 meter per second होती है अगर आप समूंदर पानी ले ले तो उसके अंदर जो है 1533 meter per second होती है अगर आप vacuum ले ले तो vacuum के अंदर जो है speed कितनी होगी बिलकुल 0 क्योंकि speed जो है वो हम कहते हैं जो sound की जो speed होती है वो vacuum में बिलकुल 0 होती है वो वहाँ से travel कर ही नहीं सकती तो इस परकार से हम यहाँ पे आपको कह सकते हैं कि sound जो है वो travel करती है water से much faster travels through water much faster कम से कम भी 4 times than through air इसलिए steel के जरीए मैंने आपको बताया कि वो travel करेगी roughly 15 times faster than air 15 times faster जो है वो हवा से जो है वो travel करेगी तो प्यारे बच्चो अभी आपने जो है जितने भी topics हमने आपके साथ discuss किये उमीद करता हूँ कि यह सारे के सारे topics आपको समझ आए होंगे clear हुए होंगे जब हम sound का next part आपके साथ discuss करेंगे sound part 2 तो उसमें भी हम जो है sound से related different जो activities हैं वो आपके साथ लेंगे meanwhile आप सब बच्चे जो हैं मैं कुछ एक दो activities आपको जुरूर दूँगा जो मैं चाहूंगा कि आप जुरूर घर पे करिए sound कि से related एक activity आप एक तारा जुरूर बनाएए वो बहुत अच्छी activity है वो आप कर सकते हैं सब अच्चे इसके साथ साथ जो है एक जो मैंने water की activity आपको बताई आप वो भी कर सकते हैं कुछ एक दो questions जो हैं वो मैं आपको दूँगा और आप जो है उन questions को जरूर copy pen लेकर उनको note करिएगा और as a activity उनको perform करने की कोशिश जरूर करिएगा आप सब के लिए home assignments में एक question है name different musical instruments which produce sound name different musical instruments which produce sound second है what produces sound in a guitar what produces sound in a guitar और third है आपके लिए name three properties of sound name three properties of sound ये तीन questions आपके assignments के लिए हैं इसके साथ साथ मैंने आपको एक activity बोला जो एक तारा बनाने के लिए वो जुरूर बनाएए और इसके साथ ही मैं अब अपने topic को खतम करता हूँ thanks to all the students for listening hope you enjoyed the lesson soon we will discuss sound part 2 have a nice day God bless you all